आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
क्वेश्चन हमारे पास है कि इसमें हमारे पास दो कथन हैं, ठीक है। एक कथन जो होता है वो किसी तथ्य को बताता है और दूसरा उसके कारण को बताता है। तो हमें देखना होगा कि क्या प्रकथन सही होगा, कारण सही होगा या कारण उसकी सही व्याख्या करेगा कि नहीं। तो पहले प्रकथन क्या दिया हुआ है, बोला जा रहा है कि यदि किसी केशनली में चढ़ने वाले द्रव की ऊंचाई से केशनली की ऊंचाई अगर कम हो तब द्रव केशनली से बाहर नहीं फैलता है। और इसके कारण के तौर पर क्या बोला है, कारण के तौर पर बोल रखा है कि चंद्रतल की त्रिज्या, जिसे हम मेनिस्कस भी कहते हैं, केशनली में द्रव की ऊंचाई का गुणनफल सदैव नियत रहता है, ठीक है। तो चंद्रतल या मेनिस्कस की जो त्रिज्या है और केशनली में द्रव की जो ऊंचाई है उसका गुणनफल सदैव नियत रहेगा, ये कारण के तौर पर बोला गया है। तो हम इसे समझ लें सबसे पहले। तो देखिए इसके लिए हमने क्या किया, इसके लिए हमने एक केश नली ली है। केश नली जो जल पे डूबा हुआ है, ठीक है। ये हमारे पास जल की स्थिति और ये हमारे पास केश नली। जहाँ केश नली के लिए उसकी त्रिज्या की बात करें तो मान लीजिए मुख्य बिंदु या मूल बिंदु से या केंद्रीय बिंदु से अगर हम देखें तो वो उसकी त्रिज्या स्मॉल आर के रूप में प्रस्तुत होती है, इस केश नली की त्रिज्या, ठीक है। और अगर उसे किसी इस केश नली को अगर किसी जल में डुबाया जाता है तो उसमें केश नली के अंदर जल के तल से जिस ऊंचाई तक पानी चढ़ता है तो उसे हम बोलते हैं ऊंचाई एच के रूप में, तो उसे एच के रूप में हमने प्रस्तुत कर रखा, ठीक। अगर किसी केश नली के लिए उसकी त्रिज्या स्मॉल आर है, अगर उसे द्रव में डुबोया गया है या जल पे डुबोया गया है तो उसमें चढ़े हुए द्रव की जो ऊंचाई है वो निम्न सूत्र द्वारा दी जाएगी। एच बराबर जिसका मान होगा दो टी बटे आर रो जी के रूप में, ठीक है। अब दिए गए पदों को हम समझा दें वो है क्या क्या। टी हमें बता रहा है जल के लिए उसके पृष्ठ तनाव के मान को, तो हम इसे लिख लें, ये पृष्ठ तनाव है, ठीक। इसके अलावा आर जो है हम जान रहे हैं केशनली की त्रिज्या को प्रदर्शित कर रहा है, रो जल के लिए जो द्रव है वहां पर उसका घन, उसके घनत्व की बात कर रहा है, और जी यहाँ पर गुरुत्वीय त्वरण के मान को बोल रहा है। इस तरह अगर हम देखें तो एच का मान यहाँ पर है और आर के मान को हम इस तरफ ले आए तो हमारे पास क्या बचेगा, दो टी बटे ये बचता है रो जी के रूप में। किसी भी जल के लिए हम देखें तो टी का मान नियत होगा, पृष्ठ तनाव का मान नियत होगा, उसके लिए घनत्व का मान भी नियत होगा, गुरुत्वीय त्वरण का मान भी नियत होगा। तो इस तरह से एच और आर का जो यहाँ पर गुणनफल है वो क्या होता है, वो एक नियत राशि हो जाती है, जैसा कि हमें कारण के तौर पर कहा जा रहा है, ठीक है। तो कारण के तौर पर तो हमें दिख गया कि चंद्रतल की त्रिज्या जो है वो केशनली के द्रव की ऊंचाई का गुणनफल सदैव नियत रहेगा, ये तो हमारे पास सही है। तो ये जो कारण हो गया वो तो सही हो गया, लेकिन अगर हम ये स्टेटमेंट देखें कि किसी केशनली में चढ़ने वाले द्रव की ऊंचाई केशनली से अगर कम हो जाए तो द्रव केशनली से बाहर नहीं फैलती है। इसे समझने के लिए हम क्या करें, यहाँ पर हम ले लेते हैं आर को, एक नियत राशि है तो समानुपाती रूप से हम इसे बोलेंगे कि ये दोनों एक दूसरे के व्युत्क्रमानुपाती होंगे, ठीक। मतलब है कि एच और आर के गुणनफल को हमें अगर नियत बनाए रखना है तो आर का मान मान लीजिए अगर हम बढ़ाते हैं, ध्यान दीजिएगा आर का मान अगर हम बढ़ाएं तो एच का मान कम होना चाहिए, और अगर आर के मान में कमी आती है तो एच के मान में वृद्धि होगी, ठीक है।
इसे हम बोलते हैं जूरिन का नियम। आते हैं हम पहले टर्म पे। पहले टर्म एच का मान, ये क्या था? एच का मान था द्रव में द्रव का उस तल पर उस केशनली के अंदर चढ़े हुए ऊंचाई के मान को बता रहा है। अब ये ऊंचाई का मान अगर ज्यादा हो किसकी अपेक्षा, केशनली के ऊंचाई की अपेक्षा, ठीक है, तब हम यहाँ क्या कह सकते हैं? देखिए केशनली के ऊपर तक चढ़ने वाले जल की ऊंचाई का मान कैपिटल एच हमने ले लिया, ठीक है, जबकि केशनली के लिए उसकी ऊंचाई का मान एच डैश है और वो कम है। तो इस तरह से हमें क्या देखना होगा, इस तरह से तो जल को बाहर निकल जाना चाहिए, लेकिन वो बाहर नहीं निकलता है। होता क्या है कि हमने ये देखा कि एच का मान क्या होता है, आर और एच का मान नियत होता है, ठीक है। तो आर के नियत होने के लिए हम देखें तो एच डैश का मान यहाँ पर क्या हो गया है, एच डैश का मान कम हो गया है, ठीक है। एच डैश का मान कम हो गया तो इसके मान को हमें नियत बनाए रखना है। इसे हम क्या बोलेंगे, एच गुणा आर बराबर ये बनता है एच डैश और ये हमारे पास बन जाएगा आर डैश के रूप में। आर डैश हमें क्या बताता है, मेनिस्कस। मेनिस्कस यहाँ पर किस तरह से बनेगा, संरचना बनने वाली है यहाँ पर अर्धवृत्ताकार। अर्धवृत्ताकार है मतलब उसकी कुछ ना कुछ त्रिज्या होगी। अब जैसे कि अगर एच का मान कम हो जाता है, देखिए अभी हमने ये देखा था कि एच और आर का मान प्रारंभिक रूप से नियत राशि थी, लेकिन अगर एच का मान यहाँ पर कम हो जा रहा है, हमने जैसे कहा क्वेश्चन पे पूछा गया है कि अगर हमने केश नली के लिए उसकी ऊंचाई के मान को ही कम कर दिया तो क्या होगा। अब होगा यहाँ पर कि मान तो नियत होना चाहिए, नियत होना चाहिए तो एच का मान जितना कम हुआ है, जिस अनुपात में कम हुआ है, आर का मान उस अनुपात पे बढ़ना चाहिए। मतलब इस तरह से हम बोलेंगे कि अगर केश नली के ऊपर फैले हुए द्रव की जो पृष्ठ है वो उसे अगर हम आर डैश के रूप में प्रस्तुत करें तो वो मान क्या होगा, मान होगा एच आर बटे एच डैश के रूप में, ठीक है। और ये क्या बता रहा है, ये बता रहा है कि केशनली के ऊपर फैले द्रव के लिए उसकी वक्रता त्रिज्या, द्रव पृष्ठ की वक्रता त्रिज्या या मेनिस्कस की वक्रता त्रिज्या कितनी होगी। और इससे ये भी स्पष्ट होता है कि द्रव नली से बाहर नहीं गिरेगी अपितु वो फैल जाएगी, ठीक है। तो इस तरह से हम कह सकते हैं कि द्रव केश नली से बाहर नहीं फैलता है, वो केवल देखिए बाहर नहीं निकलता है, वो केवल फैल जाता है वहां पर। तो ये भी हमारे लिए कथन सही है। तो दोनों कथन यहाँ पर सही है, तो प्रकथन यहाँ पर दिया हुआ है वो सही है और कारण जो उसका दिया हुआ है वो भी सही है और प्रकथन की वो सही व्याख्या कर रहा है, ठीक है। Thank you.
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET, I I T, JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।